हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे आलू चने तो मैंने कणाई में डाल दिया है तेल तेल को होने देंगे गर्म तेल हमारा गर्म हो गया है तो मैंने लिए हैं कुछ घड़े मसाले दो तेज पत्ता एक दाल चीनी का टुपड़ा तीन चाल लों दो तीन छोटी लाइची एक पड़ी लाइची एक चमब जीरा तो जीरा हमारा चटक गया में हमने डाले हैं दो बड़ी प्याज ग्रेट करी हुई इसे चलाएंगे और इसे ब्राउन होने तक पकाएंगे लाइची एकाएंगे तो प्याज हमारी हो गई है ब्राउन अब हम इसमें डालेंगे लसन अद्रक का पेस्ट तो मैंने दो चमच लसन अद्रक का पेस्ट डाला इसको मिक्स करेंगे और इसे अच्छे से पकाएंगे अब हम इसमें डालेंगे दो टमाटर बार एक पीसे हुए और नमक स्वाद अनुसार और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और टमाटर को पकाएंगे तो हमारे टमाटर पक चुके हैं अब हम इसमें डालेंगे मसाले तो मैंने डाला है एक चमच हल्दी पोडर दो चमच धनिया पोडर और दो चमच लाल मिर्च पोडर पर एक चमच जीरा पोडर इस अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा पाइं डालेंगे ताकि हमारे मसाले जले नहीं और डाल देंगे दो हरी मिर्च और डाल देंगे एक चमच कसूरी में थी और डालेंगे इसमें एक चमच छोले मसाला इसे अच्छे से मिक्स करेंगे थोड़ा सा पाइं डालेंगे थाकि हमारे मसाले जले नहीं तो हमारे मसाले पक चुके हैं अब हम इसमें डालेंगे उबली वे चने और दो बड़े आलू छोटे पीस में कटे वे अभी इन अच्छे से मिक्स करेंगे तो अब डालेंगे इसमें हम पानी मैंने यहां पर ट्रेड़ गिलास पानी लिया है अब हम इसे ढख देंगे 10 मिनट के लिए और एक उबला आने के बाद गेस को स्लो कर देंगे तो यहां पर 10 मिनट हो गए अब हम अपने आलू चेक करेंगे अब यालू कच्छे हैं तो अभी हमारी सब्जी पकी नहीं है तो अभी हम इसको और रख देते हैं 7-8 मिनट पकने के लिए तो साथ-8 मिनट हो चुके हैं अब हम अपने आलू चेक करेंगे तो फ्रेंड्स आलू पक चुके हैं देखें बिल्कुल अच्छे से पक गए आलू अब हमारी सब्जी बन चुकी है अब हम इसमें डालेंगे एक चंबच गरम मसाला और बारिक कटावा धनिया और गेस को कर देंगे ओफ और इसे करेंगे सर्व तो फ्रेंड्स एक पार जरूर बनाएं चने आलू खाने में बहुत ही टेश्टी लगते हैं अगर मेरी वीडियो आपको थोड़ी बहुत भी पसंद आती तो प्लीज सब्सक्राइब शेर लाइक जरूर करें